बॉलीवुड में एक टाइम था जबकि गाने कुछ इस तरह के बनते थे कि चोरी चोरी दिल तेरा चुराएँगे और गोरिया चुराना मेरा जिया, चुरा के दिल मेरा गोरिया चली और चुरा लिया है तुमने जो दिल को। <laughs> तो ऐसे ऐसे करके गाने बॉलीवुड में बनते थे। हालाँकि अभी ऐसे गाने बनते हैं लेकिन इतने प्रचुर मात्रा में नहीं बनते। उस टाइम के गानों की बात ही कुछ और थी। कोई कोई गाने में चोरी करा रहा है, कोई डकैती करा रहा है, कोई चुनौती करा रहा है, सब दिल का अपना एकदम भाई होलसेल लगा के रखे हुए हैं। अभी लोग ना बड़ा इंट्रोवर्ट हो गए हैं, वो इतनी जल्दी वो अकेलेपन वाले सॉन्ग को एंजॉय करते हैं। तो बात कुछ ऐसी है कि उस टाइम के गानों में चोरी डकैती छिनैती <laughs> बहुत होती थी। अभी हालाँकि उतना नहीं होती, लेकिन लोग चोरी की चीज़ को ऐसा यूज कर लेते थे जैसे चोरी नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। और वही भैया थोड़ा आईपीसी में झांक कर देख लो चोरी क्या चीज़ है यार, मतलब कानून ने अच्छा खासा इसके लिए पूरा प्रोविज़न दे के रखा है। लॉ के स्कॉलर्स पढ़ पढ़ के चोरी और एक्सटॉर्शन थक जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी चोरी के बारे में बात करने वाले हैं, बॉलीवुड की कुछ गलतियों को सुधारने वाले हैं कि कहाँ पर वो चोरी को ऐसे इतना यूजुअल वे में यूज कर देते हैं, तो इतना यूजुअल वैसे चोरी है नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम चोरी और उद्दापन यानी कि theft और Extortion के बारे में, इनके लीगल प्रोविजंस और इनके लैंडमार्क केसेस के बारे में बात करने वाले हैं। तो संपूर्ण वीडियो को देखना आपके लिए आवश्यक है। बेहतर ये होगा कि एक कॉपी पेन लेके बैठ जाइए ताकि मैं जो पॉइंट्स आपको बताता जाऊँ नोट्स करते जाइए, या आपके आ, पेपर में बहुत सारे काम आने वाले हैं। तो theft and Extortion के इस वीडियो को बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आरंभ से प्रारंभ करते हैं। बेसिकली चोरी एक वो क्रिमिनल एक्ट है जहां पर व्यक्ति के कंसेंट के बिना उनकी मूवेबल प्रॉपर्टी को एक डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ हिला डुला दिया जाता है, उनको गायब कर दिया जाता है। चोरी का जो प्रोविज़न दिया गया है वो सेक्शन 378 में दिया गया है, जहां पे यह बताया गया है कि whoever intending to take dishonestly any movable property out of the possession of any person without that person's consent moves that property in order to such taking is said to commit theft। यानी कि वही चीज़ जो मैंने आपको बताई है कि जब व्यक्ति के बिना अनुमति के, बिना कंसेंट के उसकी मूवेबल प्रॉपर्टी को कोई बंदा जो कि रॉन्ग डूअर है, एक्यूज्ड है, वो हिलाता डुलाता है, उसको मूवमेंट करा देता है, वो गायब कर देता है, तो इस पूरी संपूर्ण प्रक्रिया को, संपूर्ण एक्ट को theft या चोरी के नाम से जाना जाता है। अब इसी तरह से इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स निकल कर आते हैं, जिनमें पहला इंग्रेडिएंट है कि there must be a dishonest intention of a person to take the property. Second thing is the property must be movable. Third thing, the property should be taken without the consent of that person. And the fourth ingredient is there must be some moving of the property in order to accomplish the taking of it. Hindi में बता देते हैं। पहले में कि सबसे पहली बात कि व्यक्ति का द्वेषपूर्ण इंटेंशन होना चाहिए, द्वेषपूर्ण उनकी मनोभावना होनी चाहिए उस कृत्य को करने के लिए। दूसरी चीज़ की जो प्रॉपर्टी है वो मूवेबल होना चाहिए। मूवेबल को हिंदी में जंगम प्रॉपर्टी कहते हैं, तो जंगम संपत्ति होनी चाहिए। थर्ड थिंग इज़ कि ये बिना व्यक्ति की अनुमति के, जिसके पोजीशन में है उसकी बिना अनुमति के लिया जाना चाहिए। और चौथी बात यह है कि उस चीज़ का, उस सामान का, उस प्रॉपर्टी का मूवमेंट होना ज़रूरी है, उनका हिलाना डुलाना, गायब करना या उसमें कोई क्रिया होनी ज़रूरी हो जाती है। तो यानी कि इसका सबसे पहला इंग्रेडिएंट ही यही निकल कर आता है कि जो प्रॉपर्टी है, सबसे पहला इंग्रेडिएंट ये है इंटेंडिंग टू टेक डिसऑनेस्टली, यानी कि जो भी प्रॉपर्टी यहाँ पर ली जाएगी वो डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ ली जानी आवश्यक है। अब डिसऑनेस्ट इंटेंशन क्या है, ये दिया गया है इंडियन पिनल कोड के सेक्शन टू ट्वेंटी फोर के अंतर्गत, और जहां पे ये बताया गया है कि डिसऑनेस्टली का मतलब है कि जब कोई व्यक्ति किसी एक व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने की आशय से और किसी दूसरे व्यक्ति को फ़ायदा पहुंचाने की आशय से, दूसरा व्यक्ति स्वयं भी हो सकता है या कोई और व्यक्ति भी हो सकता है, इस आशय से किसी प्रॉपर्टी को लेता है या गेन करता है तो इसको कहते हैं डिसऑनेस्टली। अब theft के लिए इसमें यह बताया गया है कि ये ज़रूरी है कि किसी एक व्यक्ति को रॉन्गफुल लॉस हो, व्यक्ति के इस एक्ट से, इस इंटेंशन से रॉन्गफुल लॉस होना ज़रूरी है कि किसी व्यक्ति को लॉस हो, लेकिन किसी व्यक्ति को रॉन्गफुल गेन होना ज़रूरी नहीं है। बस ये है कि हाँ, किसी को अगर लॉस हो रहा है आपकी इस एक्ट से तो theft की डेफिनेशन में आ जाएगा। अब इसको आप कैसे समझते हैं, इसमें एक पॉइंट और है कि जो taking need not to be permanent, यानी कि जो भी टेकिंग हो रही है, जो यहाँ पे सामान लिया जा रहा है वो परमानेंट होना ज़रूरी नहीं है, वो टेम्परेरी भी हो सकता है। अब इसमें एक केस है, केस को हम बोलते हैं Pyarelal Bhargava versus state of Rajasthan का केस। तो इस केस में क्या हुआ था कि भाई साहब जो थे एक्यूज्ड, वो एक गवर्नमेंट ऑफिस में एम्प्लॉई थे। तो उन्होंने क्या किया कि ऑफिस की एक फ़ाइल गायब कर दी और गायब कर दी और किसी थर्ड पर्सन को उसका फोटोकॉपी या फोटो वगैरह अवेलेबल करा दिया, उसके बाद फाइल लाकर वापस रख दिए ऑफिस में। तो उनके इस एक्ट को भी theft ही माना गया, क्योंकि भल क्योंकि जो फाइल है, फाइल का यहाँ पर सब्सटेंस जो है वो इंपॉर्टेंस नहीं रखता कि हाँ उसमें सब्सटेंस का चोरी होना ज़रूरी है। उसका जो मटेरियल फैक्ट है, जो उसकी भाई जो चीज़ है जो उसके अंदर लिखी हुई है वो इंपॉर्टेंट होती है, और अगर वो चोरी हुई है तो theft माना जाएगा, भाई साहब को चोर मान लिया गया कोर्ट के द्वारा। <laughs> दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि क्या कोई व्यक्ति अपने ही सामान को चुरा सकता है, stealing of his own property, व्यक्ति अपने सामान को चुरा सकता है या नहीं चुरा सकता है। तो इसमें आपको एक एग्जांपल देता हूँ, सिंपल सा एग्जांपल है। बचपन में मेरे पास एक बैट था, ठीक है। तो मेरा बैट क्या हुआ, मैं खेल खेल के थक चुका था, वो काफ़ी मुझे पुराना लग रहा था। मैं पापा से जिद कर रहा था कि पापा नया दिला दो, पापा दिला नहीं रहे थे। तो मैंने वो बैट दे दिया अपने फ्रेंड को इस उम्मीद में कि कुछ दिन में जब पापा देखेंगे कि लड़का परेशान, इसके पास बैट नहीं है तो नया दिला देंगे। तो मैंने, यहाँ पे मैं हूँ, ठीक है, मैंने अपने फ्रेंड को, उसका नाम भी ए से ही है, अखिलेश है, मैंने उसको दे दिया। अब उसने क्या किया, बैट उसने ले लिया। कुछ दिन बाद मेरे पापा ने मुझे बैट नहीं दिलाया, मुझे खेलना था, मेरे पास बैट था नहीं, मैं अखिलेश से मांग रहा हूँ, वो मुझे दे नहीं रहा है। <laughs> तो मैंने क्या किया, मैं एक दिन चोरी से चुपके से उसके घर गया, मुझे पता था कि वो बैट कहाँ रखता है, और मैंने वो बैट, भाई बैट हालांकि मेरा था, मैंने खुद उसको दिया था, पोजीशन मैंने उसको दिया था, लेकिन मैंने अपना ही बैट जाके बिना उसको बताए वहाँ से मैंने गायब कर दिया। अब यहाँ पे अगर ये मुकदमा अखिलेश लेके जाता कोर्ट में तो मैं चोरी के लिए लायबल माना जा सकता था। तो यहाँ पर एक व्यक्ति अपनी ही प्रॉपर्टी को स्टील कर सकता है, theft हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो पोजीशन है वो मैंने, अ, अपने दोस्त को दे दिया है ना, तो उसके पोजीशन से चुरा रहा हूँ, उसके बिना, अ, कंसेंट के चुरा रहा हूँ, और यहाँ पे मेरा मेलाइस, अ, इंटेंशन भी है, मेंस रियस भी है, यानी कि मेरा, अ, डिसऑनेस्ट इंटेंशन भी है, तो भाई मैं चोर हुआ। हालांकि ये बहुत ही छोटी बात है यार, इस पर सीरियस मत लेना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, मूव, यहाँ पे जो अगला इसका इंग्रेडिएंट है वो ये है कि there should be a movable property. अगर प्रॉपर्टी मूवेबल नहीं है तो चोरी नहीं मानी जाएगी। मूवेबल प्रॉपर्टी को तो चुरा सकते हैं, किसी के घर, बंगला या पुल या कुछ ऐसा तो आप चुरा नहीं सकते जो स्थावर संपत्ति हो या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, यानी कि प्रॉपर्टी चोरी होने के लिए मूवेबल होना जरूरी है। और मूवेबल के बारे में दिया गया है सेक्शन 22 ऑफ द एक्ट में, और 22 ये कहता है कि Movable property includes corporeal property of every description except land and things attached to the earth, permanent fastened to anything which is attached to the earth. यानी कि, अ, मूवेबल प्रॉपर्टी के अंतर्गत हर वो, अ, प्रॉपर्टी आती है जो कि, अ, एक तरह से कार्पोरल प्रॉपर्टी, जिसको आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, सिवाय उन प्रॉपर्टीज़ के जो अर्थ में एकदम गड़े हुए हैं, लगे हुए हैं, जिनको हटाया नहीं जा सकता, या फिर किसी ऐसी चीज़ से जुड़े हुए हैं जो कि, अ, अर्थ से एकदम परमानेंटली जुड़ा हुआ है, उसको हटा नहीं सकते। तो ये सब चीज़ें इमूवेबल प्रॉपर्टी कही जाएंगी। इनडायरेक्ट वे में थोड़ा सा घुमाकर कहें तो ये है कि हर वो प्रॉपर्टी जो कि मूव, इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है वो मूवेबल प्रॉपर्टी मानी जाएगी। अब मूवेबल प्रॉपर्टी को समझने के लिए आपको एक्सप्लेनेशन 1 और 2 समझना जरूरी हो जाता है। एक्सप्लेनेशन 1 कहता है a thing so long as it is attached to the earth not being movable property is not the subject of theft, but it becomes capable of being the subject of theft as soon as it severed from the earth. यानी कि कोई ऐसी प्रॉपर्टी जो कि इमूवेबल प्रॉपर्टी है, जो धरती से एकदम लगी हुई है, जुड़ी हुई है, जिसको हटाया नहीं जा सकता, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी कंसीडर की जाएगी और उसकी चोरी नहीं हो सकती है। लेकिन अगर उसको हटाया जा सकता है तो हटाए जाने के बाद वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो जाएगी और उसकी चोरी हो सकती है। दूसरा एक्सप्लेनेशन कहता है a moving affected by the same act which affects the severance may be a theft, यानी कि कोई ऐसा एक्ट जो कि किसी प्रॉपर्टी को सेवर कर देता है, काट के धरती से अलग कर दे रहा है, उसका खंडन कर दे रहा है, वो एक्ट भी इस theft की डेफिनेशन में आएगा। अब इसको समझते कैसे हैं, इसको एक सिंपल से एग्जांपल से समझते हैं कि मान लीजिए मेरे पास एक पेड़ है, मेरे पास नहीं है, आ, मेरे, मेरे घर के बगल वाले का एक पेड़ है, यहाँ पे एक ये, हालांकि मुझे पेड़ बनाना आता नहीं है लेकिन बना देते हैं, ये पेड़ है, ठीक, ये नीचे ज़मीन है। मैं गया, मैंने खड़े खड़े इसको बेच दिया, तो जिसको मैंने बेचा, तो जब तक वो आदमी वहाँ से, अ, उस प्रॉपर्टी को लेकर नहीं जाएगा काट के, तब तक ये theft कमिट नहीं हुआ, क्योंकि मैंने बेचा है, प्रॉपर्टी अभी लगी हुई है, पोजीशन में है, कंट्रोल में है, ये theft नहीं हुआ। लेकिन जैसे ही वो बंदा जो कि जिसको मैंने बेचा, जो ठेकेदार है, वो इस प्रो-, इस, अ, पेड़ को काट के लेके चला जाएगा, यहाँ से मान लो काट के लिए चला गया, तो theft हो गया। और भाई ये तो दूसरा सीन हुआ। तीसरा सीन ये है कि वो काट रहा था और काटते टाइम ही जिसका पेड़ है, जो मालिक है, वो यहाँ पर आ गए, जो बी महोदय हैं वो आ गए, तो चोर, वो चोर नहीं, ठेकेदार वो पेड़ को ऐसे ही छोड़ कर भाग गया। तो पेड़ तो भाई कट चुका है, जब तक लगा हुआ था तब तक इमूवेबल प्रॉपर्टी था, और जब वो गिर गया, सेवेर हो गया, सेवरेंस हो गया यहाँ पे, और कट के थोड़ा सा आगे गिर गया, तो ये मूवेबल प्रॉपर्टी हो गया और इसकी वजह से theft कमिट हुआ है, और मैं फिर धराया जाऊंगा, मुझे कोर्ट कचहरी करना पड़ जाएगा। सेकेंड एक्सप्लेनेशन हालांकि है तो सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा इसका, उम, लैंग्वेज ऐसा है कि आदमी को समझ नहीं आएगा। ये यही कहता है कि अगर पेड़ लगा हुआ है तो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, लेकिन अगर वो कट गया, भले ही वो कट के उस जगह से हटाया नहीं गया, लेकिन कट गया, उसकी वजह से उसमें मात्र लेश मात्र सा, अ, मूवमेंट हुआ है, जैसे कि वो खड़ा था, अ, वर्टिकली, ठीक है, वर्टिकली खड़ा था, कट गया, हॉरिजॉन्टली हो गया, यानी कि ये थोड़ा, थोड़ा सा मूवमेंट हुआ है ऊपर खड़े से गिरने तक का। ये, अ, theft कमिट करने वाला जो मूवमेंट शब्द है, मूवेबल प्रॉपर्टी, वो कमिट कर देता है, वो इसके लिए पर्याप्त है। यहाँ पे मूवमेंट माना जाएगा कि प्रॉपर्टी का हुआ है। अब अगला जो पॉइंट है, अगला जो इंग्रेडिएंट है, वो है taking out of the possession of the another person, यानी किसी अन्य व्यक्ति के पोजेशन से हटाया गया है। पोजेशन से आपको क्या समझ में आता है? बेसिकली पोजेशन का मतलब होता है किसी तरह का, उम, अधिकार, आधिपत्य, ठीक है। तो यहाँ पर भी यही सेम चीज़ बात की गई कि पोजेशन का मतलब होता है किसी तरह का अधिकार। अ, सिंपल वे में अगर कहें तो possession is a right of a person to exclude any other person, uh, any other person इसके यूज से, इसके यूज से अपने अलावा हर एक व्यक्ति को अलग कर देना कि मेरे अलावा कोई यूज ना कर सके, ये पोजीशन का सही पर्याप्त होता है। जैसे मेरे पास मेरा फ़ोन है, कहीं पड़ा होगा अड़ोस पड़ोस में, तो मेरा फ़ोन है, तो भाई मेरा फ़ोन है वो मेरे पोजीशन में है, तो मैं उसको एक्सक्लूसिव राइट है कि मैं ही यूज करूँ, मैं किसी और थर्ड पर्सन को काहे यूज करने दूंगा। तो अगर मेरा फ़ोन मेरे, अ, पोजीशन से हटाया जाता है, जैसे कि मेरा ये फ़ोन है, ये मेरे पोजीशन से अगर हटाया गया, बड़ा गंदा फ़ोन है यार, तो क्योंकि मेरे पोजीशन से हटाया जा रहा है और डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ बिना मेरे कंसेंट के हटाया जा रहा है, तो ये theft माना जाएगा। अब यहाँ पे एक, एक पॉइंट आता है जो लोग काफ़ी, अ, अटक जाते हैं कि क्या पोजीशन ज़रूरी है या ओनरशिप ज़रूरी है, मतलब, अ, theft कमिट करने के लिए पोजीशन ज़रूरी है या, अ, ओनरशिप ज़रूरी है। तो ओनरशिप की यहाँ पर बात ही नहीं की गई, यहाँ पे पोजीशन की बात की गई है। और वो पोजीशन जो है, एक मिनट, ये पोजीशन जो है वो लॉफुल भी हो सकता है और अनलॉफुल भी हो सकता है, डजेंट मैटर, बस पोजीशन का होना ज़रूरी है उसके। भाई चोर के घर में भी चोरी हो सकती है, सिंपल तरीके से ये समझ लीजिए, ठीक, ये इसका इतना है। हाँ, पोजीशन के बारे में एक पॉइंट और है, एक पॉइंट ये है कि पोजीशन का अर्थ ये नहीं कि भाई सामने वाले व्यक्ति के घर से ही गायब कर दिया जाए, उसके इलाके से ही गायब कर दिया जाए चीज़ को। चीज़ अगर उसके नॉलेज से हट गई, भले ही उसके घर में है, उसके जैसे मेरा फ़ोन है, ये मेरे घर से गायब किया गया तो, तो माना जाएगा पोजीशन, भाई मेरे पोजीशन से बाहर निकल गया, लेकिन मेरा फ़ोन मेरे ही घर में है, लेकिन ऐसी जगह पे है जहाँ पे मुझे ही नहीं पता है, तो यहाँ पर भी theft कमिट होना पाया जाएगा। जैसे कि, आ, एक महोदय हैं, काफ़ी पैसे वाले हैं, टोटो, टोटो महोदय हैं, इनके पास बहुत सारा पैसा है, मतलब अथाह पैसा है। इनके पास एक महंगी सी एकदम रिंग है चमकती हुई, उसमें सोने का शेर वेर बना हुआ है, काफ़ी महंगा है। तो इसके जो सर्वेंट हैं इनके, उन्होंने, अ, उस अंगूठी को चुराया और सोचे बाहर लेके जाएंगे तो भाई बाकी के सिक्योरिटी वाले पकड़ लेंगे तो मार मूर के अंग्रेजी बाजा बजा देंगे, बांदर बना देंगे वो लाल वाला, तो बाहर लेकर नहीं गए। हालांकि इन्होंने क्या किया, घर ही में एक जगह पे, आ, कोई ड्रॉज में या सोफे के नीचे, बिस्तर के नीचे, ऐसी जगह छुपा दिया जहाँ पे टोटो को पता ही ना चले कि कहाँ पर रखा हुआ है। तो यहाँ पर इनका सर्वेंट जो है वो ऐसा माना जाएगा कि उसने theft कमिट किया है। Next thing is taking without consent. अगला जो इंग्रेडिएंट है कि यहाँ पर व्यक्ति के बिना कंसेंट के टेकिंग होनी चाहिए, आ, विदाउट पर्सन कंसेंट। कंसेंट का क्या मतलब हुआ? कंसेंट का मतलब होता है सहमति, उनके परमिशन, ठीक है। और अगर कोई कंसेंट ऐसा है, कंसेंट के बारे में एक, अ, स्पेशली, अ, एक्सप्लेनेशन 5 बताता है। एक्सप्लेनेशन 5 कहाँ गया भाई? हाँ, ये कहता है the consent mention in the definition may be express और implied and may be given either by the person in possession और by any person Having for the purpose authority purpose authority इधर एक्सप्रेस और इम्प्लाइड। ये ये कहता है कि यहाँ पे कंसेंट जो है वो एक्सप्रेस भी हो सकता है, इम्प्लाइड भी हो सकता है। तो अगर किसी व्यक्ति ने एक्सप्रेस या इम्प्लाइड वे में कंसेंट दिया गया है और उसकी कंसेंट से वो चीज़ गायब हुई है तो यहाँ पे theft नहीं माना जाएगा, और अगर उस व्यक्ति के कंसेंट के बिना हुई है तो theft माना जाएगा। ये बस इतना ही कहता है, इसमें आपको ज़्यादा जानने की आवश्यकता नहीं है। Next point is the property must be removed. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंपॉर्टेंट पॉइंट कहाँ गया भाई? हाँ हरिओम, अबे यार, हाँ, मूव दैट प्रॉपर्टी, यानी कि यहाँ पे प्रॉपर्टी का मूवमेंट होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर प्रॉपर्टी मूवमेंट ही नहीं हुआ है तो चोरी मानने की संभावना कम हो जाती है, मतलब एसेंशियल इंग्रेडिएंट ही नहीं पूरे हो रहे हैं, काहे की चोरी होगी। जैसे अब इसको आप ऐसा समझिए, जैसे कि इसमें एक्सप्लेनेशन 2, 3 एंड 4 बात करता है मूवमेंट के बारे में। जैसे 2 के बारे में बता ही चुके हैं कि या moving affected by the same act which affects the severance may be theft, ठीक है। 3 कहता है a person is said to cause a thing to move by removing an obstacle which prevented it from moving और separating it from any other thing as well as by actually moving it. अब मान लो कोई यहाँ पे एक ऐसी चीज़ है जो कि उस चीज़ के जिसको चुराना है उसके मूवमेंट को रोकी हुई, उसको आगे नहीं बढ़ने दे रही है, तो अगर आपने वो चीज़ हटा दी जिससे कि वो सामान का मूवमेंट हो जाए, वो उस जगह से टरक के कहीं और चली जाए, तो माना जाएगा कि आपने चोरी करी है। जैसे आपको बताएं, एक डब्बू है, तो डब्बू गया हुआ है पहाड़ों पे सैर करने, और उसके पास जो कार है, तो कार की एक ख़ास बात है कि उसमें हैंड ब्रेक काम नहीं करता। तो वो जहाँ भी कार लगाता है ना, तो अपना ईंटा लेके साथ में, ईंट लेके साथ में घूमता है। तो जहाँ पे भी कार लगाता है, जैसे भाई मुझे ड्राइंग इतनी सही नहीं आती लेकिन कोशिश कर सकते हैं, ठीक, ये <laughs> पहिए हैं। तो डब्बू जहाँ पे ये कार को पार्क करता है ना, उसके यहाँ पीछे यहाँ पर एक ईंटा लगा देता है ताकि ये कार पीछे को ना जाए। अब ये कार लगी हुई है, डब्बू गया चाय पीने, एक आदमी को उसकी कार चोरी करनी थी, उसको पता था कि हाँ इसके कार में ये खामी है, उन्होंने जाके ये ईंटा हटा दिया, ये कार सड़क के धम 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 जाके पीछे एक अननोन जगह पे अपने आप से लग गई और यहाँ से उसने आराम से चोरी कर ली। तो एक्सप्लेनेशन 3 भी यही चीज़ कहता है कि किसी एक चीज़ को, ऐसी चीज़ को हटाने से जिससे कि उस सामान को जो मूवेबल प्रॉपर्टी है जिसको चोरी करनी है उसका एक मूवमेंट संभव हुआ, तो यहाँ पर ये चीज़ भी इसका मूवमेंट कही जाएगी और वो व्यक्ति चोरी के लिए माना जाएगा लायबल। नेक्स्ट थिंग, एक्सप्लेनेशन 4 क्या कहता है? एक्सप्लेनेशन 4 कहता है a person who by any means cause an animal to move is said to move that animal and to move everything which in consequence of motion so caused is moved by that animal.
लैंग्वेज समझा के कोई फ़ायदा नहीं, सीधे एक्सप्लेनेशन पे आते हैं। यहाँ पे कुत्ता है, ठीक, कुत्ता है काफ़ी महँगा किस्म का। महँगा कौन सा होता है यार, जैसे मुझे स्पेशली जो है वो हस्की डॉग पसंद है, तो मेरे पड़ोसी के पास हस्की है, एक बहुत ही प्यारा सा छोटा सा पिल्ला है। तो मैंने सोचा यार इसको उसके यहाँ से चुराना है, मैं लेके भाग जाऊँगा, अलग कहीं इसके साथ रहूँगा। तो मैं क्या गया, मैंने हस्की को दिखा के ही, जो हड्डी होती ना, हड्डी दिखा के उसको ऐसे दिखा के अपने जेब में रख लिया। फिर मैं धीरे धीरे सरकने लगा। हस्की ने देखा कि इसके पास हड्डी है, तो वो भी अपनी जगह से वहाँ से हिल के मेरे पीछे पीछे आ गया। मैं जहाँ तक गया वो मेरे पीछे आ गया। अब यहाँ पे मैं एक्चुअली हस्की को चुरा नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं एक ऐसा एक्ट कर रहा हूँ जिससे कि जो हस्की है वो उस सामने वाले बंदे के पोजीशन से बाहर निकल जाए। और यहाँ पर मैंने theft कमिट किया है। सिंपल है यार, बहुत सिंपल है। तो बस इतना ही इसका एक्सप्लेनेशन है, इतना ही इसका इंग्रेडिएंट है। तो अगर ये सारे इंग्रेडिएंट, ये जो चार इंग्रेडिएंट हैं, ये अगर पूरे हो रहे हैं तो ऐसा माना जाएगा कि भाई theft कमिट हुआ है और भैया जाएँगे जेल। कभी-कभी जमानत भी हो जाती है यार खड़े खड़े, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, अब इसके पनिशमेंट पे आते हैं। तो पनिशमेंट इसका दिया गया है सेक्शन 379 में, और एक्सप्लेनेशन आप खुद पढ़ लीजिएगा, वो इलस्ट्रेशन आप खुद पढ़ लीजिएगा, बहुत सिंपल सिंपल है, तुरंत आपको धम से समझ में आ जाएँगे। पनिशमेंट दिया गया सेक्शन 379 में, जो कि ये कहता है कि जो भी व्यक्ति चोरी करेगा वो उस सज़ा के लिए जो कि तीन साल तक के लिए हो सकती है, इसके अलावा उसके ऊपर फाइन भी लगाया जा सकता है या दोनों ही उसको दिए जा सकते हैं। ये सेक्शन 379 जो है वो कहता है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे, जिसको कहते हैं Extortion. Extortion बेसिकली पहुंच जाएं Extortion पे। सेक्शन 383 में दिया गया है Extortion, और Extortion ये कहता है, मार्क कर देते हैं, whoever intentionally puts any person in fear of any injury to that person or to any other and thereby dishonestly induces that person to so put in fear to deliver any person, any property or valuable security or anything signed or sealed which may be converted into valuable security commits extortion. अब कई बार लोग ना theft और Extortion में हो जाते हैं कंफ्यूज कि है क्या। Extortion को हिंदी में कहते हैं उद्दापन। इसके अंतर्गत ऐसा हुआ कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को उस तरह के भय में डालता है, डर में डालता है, वो डर किसी भी तरह की इंजुरी का हो सकता है, वो सिंपल का भी हो सकता है, ग्रीवियस का भी हो सकता है, तो उस, उस व्यक्ति को डालना या फिर उस व्यक्ति के किसी जुड़े हुए व्यक्ति को जिसमें उस व्यक्ति को इंटरेस्ट है, जो कि उनका लड़का है, लड़की है, पूत है, पतो है, कोई है, जिस, जिसके लिए वो कुछ भी कर सकता है, उनको ऐसा डर में डालता है कि अभी तुमको मार देंगे या चोट पहुंचा देंगे, और इस, जिसकी वजह से उस व्यक्ति से किसी प्रॉपर्टी को, वो मूवेबल भी हो सकती है, वो इमूवेबल भी हो सकती है, वो कोई भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी हो सकती है जिसको मॉनेटरी, जिसकी वैल्यू हो सकती है, जिसके, जिससे पैसा निकलवाया जा सकता है, उसको डिलीवर करने के लिए बाध्य कर देता है, वो बंदा डिलीवर कर देता है, तो इसको माना जाएगा कि बंदे ने Extortion किया। फिल्मों में देखते होंगे ना कि कोई भी आया एकदम से और एक, एक आदमी है जो अपने, जैसे यहाँ पे एक बंदा है वो अपने बच्चे के साथ, चाइल्ड के साथ जा रहा है। अब यहाँ पे एक तीसरे भैया पहुँचे, टोटो मान लो पहुँच गया और टोटो के हाथ में चाकू है, उसने बच्चे को पकड़ लिया और कहा कि अभी चाकू से इसका गर्दन काट देंगे, और ए से बोला कि जितना तुम्हारे पास सोने की चैन, घड़ी और पैसा, रुपया, क्रेडिट कार्ड वगैरह है सब निकाल दो। ए ने उठा के डर के मारे कि उसके बच्चे को चोट ना पहुँचे, उन्होंने सब कुछ सामान उठा के टोटो को डिलीवर कर दिया। तो यहाँ पर ऐसा माना जाएगा कि भाई टोटो ने यहाँ पे Extortion करा है। ठीक, अब इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो बेसिकली सबसे पहला इंग्रेडिएंट ये है कि intentionally putting a person in fear of injury. Second point is such injury may be for person who is put in under the fear और for the other person in which the former person has the interest. Third thing is some force should be shown with a view to take a thing for property or valuable security or sign or seal uh, of a document. And the fourth point is there must be a dishonest intention. अब एक एक इंग्रेडिएंट के बारे में बात करना कुछ खास सही नहीं है, बस आप ऐसे समझ लीजिए कि डिसऑनेस्ट इंटेंशन के बारे में बात कर ही चुके हैं। ये सेक्शन 24 में दिया गया है, एक पर्सन को नुकसान हो दूसरे पर्सन को फ़ायदा होना चाहिए, दोनों चीज़ रॉन्गफुल होने चाहिए, ठीक है। और जो भी यहाँ पे काम होना चाहिए वो डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ होना चाहिए। एनी पर्सन मतलब कोई भी व्यक्ति हो सकता है, वो सिटीज़न भी हो सकता है, वो फॉरनर भी हो सकता है, वो कोई भी व्यक्ति इसमें यहाँ पर रॉन्ग डूअर हो सकता है। वैल्यूएबल सिक्योरिटी के बारे में, जो वैल्यूएबल सिक्योरिटी है इसके बारे में बताया गया है सेक्शन, हम्म, यहाँ पे बताया गया है section 30 of the act. Valuable security basically हर वो चीज़ है जिसको आप मॉनेटरी वैल्यू जिसकी निकाल सकते हैं, जिसको आप दे कर, ले कर, बेच कर, कैसे भी करके पैसा निकाल सकते हैं। ये प्रॉमिसरी नोट भी हो सकता है, ये चेक भी हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है यार, बिल ऑफ एक्सचेंज वगैरह, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। इसके बारे में पनिशमेंट दिया गया है सेक्शन 384 में, यानी कि जो भी व्यक्ति पनिश, सेक्शन 384 में इसकी पनिशमेंट दी गई है, जो भी व्यक्ति Extortion करेगा वो सेम theft के ही कितना इसकी सज़ा है, 3 साल तक के लिए जेल या फिर फाइन या फिर दोनों ही मिलेंगे। सिंपल है यार। तो भाई जब दोनों की सज़ा बराबर ही है तो चोरी ही ना करें, क्योंकि उसमें बचने के चांस ज़्यादा होते हैं। Extortion में धराए गए ना तो पब्लिक बहुत बुरा मारती है, मतलब लीलावती हॉस्पिटल ही बचा सकता है और कोई बचा नहीं सकता। इसलिए जब भी आप लोग करना, Extortion नहीं करना, चोरी करना <laughs> लिटरल मत लेना यार, पता चले कल केस मुकदमा हो गया हमारे ऊपर, मजाक कर रहा हूँ। अब अगला पॉइंट जो इसका आता है वो इसके बीच में डिफरेंस का आता है। अगर आप कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं या कॉलेज में एग्जाम देने वाले हैं या फिर कुछ भी कर रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो इनके बीच में, चोरी और उद्यापन के बीच में डिफरेंस का ही पूछा जाता है। तो अब सीधे-सीधे डिफरेंस पे ही आ जाते हैं, ठीक है।
डिफरेंस पे आने के लिए ज़रूरी ये है कि पहले मेरा पेन चल जाए यार। हम्म, डिफरेंस के बारे में बात कर लेते हैं, उसके लिए ये शॉर्ट कोड बनाना पड़ा। आ, दूसरा चीज़ ये है, सॉरी एक मिनट का आप टाइम दे दीजिए, थोड़ा सा वो बना ले, देखिए बनता कैसे है। ये बन जाएगा चार्ट, तो आप लोग इसका वो भी ले सकते हैं, वो जो स्क्रीनशॉट, तो आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा। हाँ, तो इसमें आ, इस चार्ट में हम लोग बात करेंगे, आ, मतलब बेसिकली Theft और Extortion को कुछ बेसिस के फॉर्म पे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहला जो बेसिस है वो है एक नंबर, एक मिनट, सबसे पहला जो बेसिस है वो है कंसेंट का। चोरी में जैसे आप सबको पता है कि बिना कंसेंट के चोरी होती है, जिस व्यक्ति की प्रॉपर्टी, मूवेबल प्रॉपर्टी चुराई जा रही है उसका कंसेंट नहीं होता है। लेकिन Theft में, Extortion में कंसेंट होता है, लेकिन वो फ्री कंसेंट नहीं होता है, वो फ्री कंसेंट नहीं होता है, वो किसी तरह के फोर्स या फियर ऑफ इंजरी वगैरह की वजह से होता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट इज यहाँ पे जो सब्जेक्ट है, दूसरा पॉइंट है सब्जेक्ट का। सब्जेक्ट जो है वो Theft में स्पेशली मूवेबल प्रॉपर्टी ही होती है, कभी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी की Theft या चोरी नहीं होती। लेकिन Extortion में ये किसी भी काइंड का हो सकता है, एनी काइंड, यानी कि मूवेबल भी हो सकता है और इमूवेबल भी हो सकता है। डिफरेंस का तीसरा पॉइंट है, भाई मैं बहुत गंदा लिख रहा हूँ मुझे पता है, लेकिन <laughs> अ, मैं इसका, मैं इसको सही कर दूंगा। तीसरा पॉइंट जो है वो होता है मीन्स एंड मेथड का। मीन्स एंड मेथड का मतलब क्या है, Theft में कोई भी तरह की फोर्स यूज नहीं किया जाता, कोई भी तरह का फोर्स या फियर ऑफ इंजरी यूज नहीं किया जाता, जबकि Extortion में फोर्स यूज किया जाता है, यानी कि यहाँ फियर, फियर ऑफ इंजरी या मतलब ऐसा ही कोई, अ, इंजरी कॉज करने का, सिंपल या ग्रीवियस हर्ट कॉज करने का डर दिया जाता है। ये इसमें तीसरा, अ, डिफरेंस हुआ, बेसिस हुआ। चौथी चीज़ यहाँ पे, चौथा जो डिफरेंस है वो है डिलीवरी का। Theft में डिलीवरी नहीं होती, Theft में भाई बिना आदमी के जाने पहचाने ही यहाँ पर डिलीवरी हो जाती है, इसलिए ये डिलीवरी नहीं माना जाएगा। जबकि Extortion में बंदा जिसकी प्रॉपर्टी है वो स्वयं से डिलीवरी करता है, सामान को अपने हाथ से उठा के रॉन्ग डूअर के हाथ में देता है, एक्यूज्ड के हाथ में देता है। और सबसे लास्ट पॉइंट जो फिफ्थ है, बाहर निकल गया हालांकि, वो है मूवमेंट का।
Movement of property. तो भाई मूवमेंट क्या है ना कि, अ, theft में मूवमेंट होना ज़रूरी है, क्योंकि मूवेबल प्रॉपर्टी है, जब मूव करेगी तभी ना theft होगा। एक जगह पे खड़ी रह गई तो काहे का theft, theft नहीं होगा जब अगर मूवमेंट नहीं होगा, यानी कि मूवमेंट ज़रूरी है। जबकि Extortion में मूवमेंट ज़रूरी भी है नहीं भी, मतलब कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर मूवेबल प्रॉपर्टी है तो मूवमेंट होगा, और अगर मूवेबल नहीं है, इमूवेबल है, तो काहे का मूवमेंट भाई। घर, घर और बंगला ये सब थोड़ा ना उठा ले जाएंगे, खेत खलिहान बाग ये नहीं उठाया जा सकता। तो प्रॉपर्टी पर डिपेंड करता है कि Extortion में, अ, मूवमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये था पूरा पॉइंट theft और Extortion का। I hope आपको ये सब समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा पढ़ने में। और, अ, बेसिकली मैं आपको बताऊं, मैं चीज़ों के नोट्स लिख लेता हूँ, तो अगर आप लोग कभी, अ, comment box में कहेंगे तो मैं अलग से इनकी व्यवस्था करूंगा आपको नोट्स अवेलेबल कराने की। बाकी आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार, कभी-कभी डेटा देख के एकदम मन ख़राब हो जाता है, वो, वो अंदर से मोटिवेशन नहीं आता कुछ वीडियो बनाने का, क्योंकि आप लोग रेस्पॉन्स नहीं करते, कभी कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते। और ये अगर डेटा देखा जाए सब्सक्रिप्शन का, तो 100 में से 96% खाली वीडियो देख के आगे बढ़ जाते हैं यार, छः ही परसेंट, ओ सॉरी चार ही परसेंट लोग सब्सक्राइब करते हैं। तो भाई कहीं से तो मोटिवेशन दो कि यार वीडियो बनाया जा सके। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बातों को समझ गए हैं। सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों से सब्सक्राइब कराइएगा, ताकि ये कंटेंट जो है सही आदमी तक पहुंच सके जिनको इनकी ज़रूरत है। और बाकी के लॉ से related videos, points, topics, judgements, सब चीज़ के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। धन्यवाद।